माघ मास में करें, प्रियाग राज में स्नान माघ मीला हिंदू धार्मिक त्योहार है ये भगबान ब्रह्मा द्वारा ब्रह्मांड का निर्मान करने पर उसका जश्न बनाने के लिए इसका आयूजन किया जाता है माना जाता है, जो लोग इस दौरान कल्पवास का पालन करते हैं, उनके पिछले जन्म में किये सारे पाप भी धुल जाते हैं उन्हें जन्म मृत्यू के चक्र से भी मुक्ती मिल जाती है प्रियाग राज में माघ पुर्णिमा के स्नान मेले की शुरुवात हो चुकी है त्रिवेणी संगम पर डेड़ महीने तक साधूं से लेकर भक्तों तक डुपकी लगाने के लिए आते हैं प्रियाग राज में होने वाले माघ मेले को अर्ध कुम्भ मेला भी कहा जाता है इसमें कल्पवासी 45 दिनों तक संगम के किनारे रहते हैं ऐसा माना जाता है जो इस खास तिथी पर स्नान करने के लिए आता है वो सारे पापों से मुक्त हो जाते हैं माघ मेले का पहला स्नान पोश पुरणिमा के दिन 6 जनवरी को किया गया था 18 फरवरी को महाशिवरात्री पर मेले के आखरी दिन के बाद मौनी अमावस्या का स्नान 21 फरवरी 2023 को होगा लगभग डेड़ महिने तक चलने वाले माघ मेले में नागा साधु भी स्नान करने आते हैं जो साधु सालों साल तक कहीं भी नजर नहीं आते वो भी इन दिनों में संगम पर स्नान करने के लिए आते हैं तो अगर आप भी पुण्य की प्राप्ति करना चाहते हैं तो माघ मास का स्नान करने जरूर जाहिए